हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि OPTION SELLING करने का परफेक्ट तरीका क्या है, यानी कहाँ पे हमें OPTION SELLING करना चाहिए और OPTION SELLING का परफेक्ट टाइम क्या है, यानी किस टाइम पे हमें OPTION SELLING करना चाहिए। इन सारे पॉइंट के ऊपर हम इस वीडियो में डिटेल से बात करने जा रहे हैं, क्योंकि जब OPTION SELLING का टाइम होता है उस टाइम पे अगर आप ऑप्शंस बाइंग करोगे तो आप ट्रैप में फंस सकते हो और वहाँ पे जो प्रीमियम का डीके होता है वो आपके लिए इनेमी के रूप में काम कर सकता है। इसलिए जहाँ पे हमें OPTION SELLING करना है वहाँ पे हमें OPTION SELLING ही करना, उसके जगह पे हम ऑप्शंस बाइंग नहीं कर सकते हैं। और ऐसा काम हमें कहाँ पे करना है, चलिए सीखते हैं और समझते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये स्टॉक्स है आपका आईटीसी का। अब यहाँ पे आपको वैसे स्टॉक्स को सिलेक्ट करना है जहाँ पे हमें वॉलेटिलिटी कम देखने को मिले, यानी जहाँ पे मोमेंटम हमें कम देखने को मिले। और इन सब का परफेक्ट एग्जांपल है हाई वेटेज स्टॉक्स आप सिलेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको बेहतरीन कई बार OPTION SELLING अपॉर्चुनिटी मिलेगा। और हाई वेटेज स्टॉक्स में हमें ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को नहीं मिलता और वही चीज़ हमें चाहिए OPTION SELLING करते समय। तो वो सारा कुछ आपका परफेक्ट स्टॉक्स होता है। तो इस तरीके से आप स्टॉक का सिलेक्शन भी कर सकते हैं। और स्टॉक सिलेक्शन बेसिक बस मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। अगर आप हाई वॉलेटिलिटी स्टॉक सेलेक्ट कर लोगे, कुछ भी कर लोगे, OPTION SELLING से आपको प्रॉफिट मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो सबसे पहले स्टॉक सिलेक्शन पे आ गए और यहाँ पे हम डेली टाइम फ्रेम पे आ गए। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे समझना है कौन से आप डेली टाइम फ्रेम पे, फिर आप चाहो तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम को देख के इंप्लीमेंट कर सकते हो, ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो, नहीं तो डेली टाइम फ्रेम पे भी रहते हुए भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे कॉन्सेप्ट को समझिए। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। अब यहाँ पे आने के बाद क्या हुआ, जो बायर्स हैं वो थोड़े से कमजोर हुए, यानी बायर्स में हमें सबसे पहले कमजोरी देखने को मिला with green candle long tail at the top. उसके बाद यहाँ पे सेलर्स ने एंट्री मारा, अभी सेलर्स में उतना स्ट्रेंथ नहीं है लेकिन सेलर्स ने एंट्री मार दिया। फिर यहाँ पे सेलर्स हमें स्ट्रांग होता हुआ दिखा, मतलब ये जो लेवल है यहाँ पे हमें क्या दिखा, सिस्टमैटिक पावर का ट्रांसफर दिखा फ्रॉम बायर्स टू सेलर्स, और ये लेवल आपका एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। और सिर्फ यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल नहीं बना, अगर आप लेवल्स को देखो तो ये लेवल से आपका 350 आपका ये एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है, मतलब एक साइकोलॉजिकल लेवल पे रेजिस्टेंस लेवल बनना ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल होता है, उतनी आसानी से ब्रेक नहीं होता है। और अगर ब्रेक हुआ तो फिर प्राइस इसके ऊपर जाता हुआ दिखता है, यानी यही वो पॉइंट होता है जहां से हम ब्रेकआउट के लिए जा सकते हैं, बिग ब्रेकआउट के लिए जा सकते हैं अगर प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला तो। लेकिन ये उतनी जल्दी से रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक नहीं होता है।
तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जब भी अगली बार प्राइस इसके करीब आएगा हम यहाँ पे ऑप्शन चेन देखेंगे कि इस पार्टिकुलर लेवल पे ऑप्शन चेन में कैसा बिल्डअप है, कॉल राइटर्स का कैसा क्वांटिटी है और पुट राइटर्स का कैसा क्वांटिटी है। और अगर यहाँ पे हमें कॉल राइटर्स हावी दिखे तो हम क्या करेंगे, इस लेवल के करीब आते ही हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे, हम रिवर्सल का वेट नहीं करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए प्राइस आपका 350 के करीब आया है, तो जैसे ही प्राइस 350 के करीब आएगा हम सीधे जाएंगे जल्दी से ऑप्शन चेन पे। तो यहाँ पे हम आ गए आईटीसी के ऑप्शन चेन पे। अगर आप देखें उस टाइम पे भी जब पे गया था और अभी भी 350 के लेवल पे अगर हम देखें तो लगभग आपको 1 करोड़ 60 लाख के करीब क्या दिख रहे हैं यहाँ पे कॉल राइटर्स दिख रहे हैं। और अगर हम पुट राइटर्स की बात करें तो पुट राइटर्स बहुत कम है, सिर्फ 17 लाख के करीब पुट राइटर्स है। और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट की बात कर ले तो यहाँ पे चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भी देख सकते हैं आपका 40 लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट का एडिशन आज यानी आज के डेट के अकॉर्डिंग हुआ है और इधर आपका सिर्फ 2 लाख के करीब एडिशन हुआ है। तो चाहे आप ओपन इंटरेस्ट बात कर लो या फिर चेंज इन ओपन इंटरेस्ट बात कर लो, सारा कुछ 350 के लेवल पे कॉल साइड की तरफ ज़्यादा यानी कॉल राइटर्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा हावी हैं। यानी ये जो लेवल है आपका एक वॉल के रूप में बन गया, दीवार के रूप में बन गया है। और यहाँ पे बायर्स कमजोर हैं, कमजोर आदमी क्या इसको ब्रेक कर पाएगा? ऑब्वियस सी बात है नहीं ब्रेक कर पाएगा, इसके लिए जबरदस्त स्ट्रेंथ चाहिए होगा और वो स्ट्रेंथ अभी बायर्स के पास है नहीं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम रिवर्सल की उम्मीद कर सकते हैं, यानी जैसे ही प्राइस इस लेवल को टच करेगा यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। हम छोटा सा रिस्क रखेंगे और इस लेवल पे आते ही हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, कोई भी रिवर्सल का वेट नहीं करेंगे। तो वापस से हम इसके चार्ट पे आना चाहेंगे। देखिए हम आ गए आईटीसी के डेली चार्ट पे। तो उसके बाद जैसे ही प्राइस आपका 350 के करीब आया है, हमने पहले से ही डिसाइड कर लिया था कि यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और यहाँ पे जो हम एसएल रखेंगे वो 352 का एसएल रखेंगे, यानी सिर्फ 2 पॉइंट का एसएल है। और टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें 340 हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा, यानी 10 पॉइंट का टारगेट प्राइस और 2 पॉइंट का एसएल। रिस्क रिवॉर्ड भी हमारे फेवर में मूव करता हुआ दिख रहा है। अब यहाँ पे हम जो सेल साइड की तरफ जाएंगे ये फ्यूचर्स में ले सकते हैं, लेकिन हमें ट्रेड करना ऑप्शंस में। तो ऑप्शंस में यहाँ पे हमारे सामने दो ऑप्शंस होगा, आइदर यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, पुट ऑप्शंस को बाई कर सकते हैं या फिर कॉल ऑप्शंस को सेल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल है और हम इस रेसिस्टेंस लेवल के करीब आते ही इमीडिएट सेल साइड की तरफ जाएंगे। उसके बाद क्या हो सकता है, प्राइस आपका यहाँ पे रुकता हुआ भी दिख सकता है, यानी यहाँ पे आपका बिल्डअप का भी फॉर्मेशन हो सकता है, यानी यहाँ पे आपका इधर एक्युमुलेशन जोन भी बन सकता है या फिर डिस्ट्रीब्यूशन जोन भी बन सकता है। डिस्ट्रीब्यूशन जोन बनने के चांसेस हैं तो डिस्ट्रीब्यूशन जोन बनता हुआ दिख सकता है, मतलब प्राइस आपका एक पार्टिकुलर रेंज में मूव करता हुआ दिख सकता है। और अगर प्राइस आपका एक पार्टिकुलर रेंज में मूव किया तो यहाँ पे अगर आप पुट ऑप्शंस बाई करोगे तो यहाँ पे आपको प्रीमियम डिके कारण लॉस उठाना पड़ेगा।
तो इसी को देखते हुए यहाँ पे हम पुट ऑप्शंस बाई करना प्रेफर नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे उसकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। चाहे यहाँ पे एक्युमुलेशन हो गया या डिस्ट्रीब्यूशन होगा, कुछ भी होगा, प्राइस का एक रेंज में मूव करना लगभग फिक्स है। ऐसा बहुत कम होगा कि प्राइस डायरेक्टली आपका वी शेप गिरावट दिखा दिया। कई बार आपको यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन फेज बनाता है, फिर प्राइस आपका नीचे गिरता है। तो ऐसे कंडीशंस में हमें यहाँ पे ऑप्शंस बाइंग नहीं करना। फिर ये क्या बच जाता है, OPTION SELLING का ये परफेक्ट टाइम होता है, परफेक्ट तरीका यही है ऑप्शन सेल करने का। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऑप्शन सेल करेंगे। कौन सा ऑप्शन सेल करेंगे, यहाँ पे जो हम करेंगे एट द मनी पे ही जाना प्रेफर करेंगे। 350 के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हम सेल करना प्रेफर करेंगे। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, क्यों करना है, ये सारा कुछ आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप ऑप्शंस के बारे में और डिटेल से जानना चाहते हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो इसके ऊपर हमने एक डिटेल सा कोर्स बनाया जहां पे आप ऑप्शंस में बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सीख सकते हैं और खुद को आप एज अ इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में बना सकते हो। खुद आप एज अ इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हो, अपने ट्रेडिंग डिसीजंस में किसी और की हेल्प की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसके अलावा आपको बहुत सारे और भी कोर्स मिल जाएंगे स्टॉक मार्केट में, बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक, चार्ट पैटर्न, कैंडलस्टिक पैटर्न। तो यहाँ पे हमने कोर्स को इस तरीके से ज्वाइन किया कि आप स्टॉक मार्केट को भी एज ए कैरियर ऑप्शंस के रूप में ट्रीट कर सकते हो। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके जरूर कोर्स पे विजिट कीजिए और हमारे मोबाइल ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो वहाँ पे भी डाउनलोड करके आप कोर्स को जरूर देखिए। कुछ भी डाउट या कंफ्यूजन होता है तो हमें आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आपको अगर कोर्स पसंद आता है तो आप इनरोल भी कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने यहाँ पे डिसाइड कर लिया कि हमें यहाँ पे क्या करना है, 350 के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हमें सेल करना है। तो चलिए अब हम आ जाते हैं इस कॉल ऑप्शंस वाले चार्ट पे। तो देख सकते हैं ये 350 का कॉल ऑप्शंस है, 27 अक्टूबर इसका एक्सपायरी है। तो अब देखिए हमें जो ट्रेड इनिशिएट करना था वो 350 करीब करना था और ये आपका इसी के आसपास होगा, यानी इसमें जो हमें सेल साइड की तरफ जाना था वो 6.5 के करीब हमें सेल साइड की तरफ यहाँ पे जाना था। थोड़ा इससे ऊपर ही होगा लेकिन हमने यही लेवल लिया है। अब यहाँ पे हम छोटा सा एसएल लगा सकते हैं, अगर आप चाहो तो यहाँ पे एसएल आप 7 का लगा सकते हैं या नहीं तो स्पॉट के बेसिस पे भी आप यहाँ पे अपना एसएल ट्रिगर कर सकते हो। हमारा टारगेट क्या होगा इस लेवल के आसपास, यानी 4 हमारा टारगेट प्राइस होगा। तो यहाँ पे हम ढाई पॉइंट छोड़ देते हैं, हम 2 पॉइंट के प्रॉफिट के लिए आसानी से जा सकते हैं। और इसका अगर हम लॉट साइज की बात करें तो लगभग 3200 का लॉट साइज है। तो यहाँ पे हमें आसानी से लगभग 6400 के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है सिर्फ इंट्राडे ट्रेड से। और यहाँ पे हमने कॉल ऑप्शंस को सेल किया है। तो यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट लगता है वो आपका लगता है 1 लाख के करीब, और उसके बेसिस पे हमें यहाँ पे सिंगल डे लगभग 6.5% तक का रिटर्न मिलता हुआ दिख रहा है, जो कि मोर देन सफिशियंट रिटर्न है। तो इस तरीके से आप डिसाइड कर सकते हैं कि कहाँ पे हमें OPTION SELLING करना है और कहाँ पे ऑप्शंस बाइंग नहीं करना है। ये भी आपको देखना है कि यहाँ पे हम कंफर्मेशन के लिए वेट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि इस प्राइस पे आने के बाद जो बायर्स कमजोर हुए थे और सेलर्स एक्टिव हुए थे, और यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं कि अगली बार जब भी इस प्राइस के करीब आएगा तो सेम चीज़ हमें देखने को मिलेगा, यहाँ पे बायर्स कमजोर होंगे और सेलर्स स्ट्रांग होंगे। और इसी को देखते हुए हमने छोटा सा एसएल लगा के यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट किया और हमने पूरा जो डिसीजन लिया वो ऑप्शन चेन का बहुत बड़ा उसमें रोल है, क्योंकि वहाँ पे ओआई जो बिल्डअप हुआ है कॉल साइड की तरफ वो बहुत ज़्यादा दिख रहा है, यानी यहाँ पे हमें कॉल राइटर्स एग्रेसिव ज़्यादा दिख रहे हैं, इसलिए हम कॉल राइटर्स को फॉलो करते हुए उनके साथ हमने यहाँ पे चला और हमने कॉल ऑप्शंस को सेल किया। सो उम्मीद करते हैं ये आपका सिंपल सा बेसिक कॉन्सेप्ट लेकिन काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल है, वो आपको समझ में आ गया होगा। तो इस तरह के और भी कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम इस तरह के और भी कंटेंट आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।